जय हिंद साथियों। तो Indian Airforce Agniveer वायु का ऑनलाइन एग्जामिनेशन 24 जुलाई से स्टार्ट था। दोस्तों आपको पता होगा कि अग्निपथ भर्ती योजना के तहत Indian Airforce में ग्रुप एक्स एंड वाई की पोस्ट के लिए, जिसे हम science and other than science कहते हैं, इसका ऑनलाइन एग्जामिनेशन 24 जुलाई से स्टार्ट था और इसका ऑनलाइन एग्जामिनेशन 31 जुलाई तक चलने वाला है, अर्थात 31 जुलाई इसके ऑनलाइन एग्जामिनेशन का लास्ट शिफ्ट होगा। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आखिर इसका रिजल्ट कब तक आने वाला है, क्योंकि दोस्तों ऑलरेडी सब कुछ डिसाइड हो चुका है कि इसका रिजल्ट कब तक आएगा, फेज 2 कब तक स्टार्ट होगा, ज्वाइनिंग कब तक होगी। तो ऑलरेडी इसका कैलेंडर जारी कर दिया गया है ऑफिशियली Indian Airforce की तरफ से। जब अग्निपथ भर्ती योजना लागू की गई थी तो इसके रिक्रूटमेंट कैलेंडर को जारी कर दिया गया था, तो उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर सारा को डिस्कस करने वाले हैं। और दोस्तों फेज 2 में क्या क्या प्रक्रिया होते हैं उसके बारे में भी बात करने वाले हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी हमने ऑफिशियल कैलेंडर ओपन किया हुआ है जो कि ऑफिशियल Indian Airforce के द्वारा जारी किया गया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले डेट ऑफ रिमेंबर अग्निपथ भर्ती योजना के तहत ये जारी किया गया था। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं recruitment process and phase first. तो यहाँ पर देखिए इशू ऑफ नोटिफिकेशन 20 जून 2022। तो आपको भी पता होगा कि इसका जो नोटिफिकेशन था वो 20 जून तक आ गया था। उसके बाद डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन, आपको ये भी पता होगा कि इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन 24 जून से 5 जुलाई तक चला था, तो ये भी बिल्कुल सही है। उसके बाद इसका ऑनलाइन एग्जामिनेशन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 24 जुलाई से 31 जुलाई तक चलेगा। तो यहाँ पर इसके ऑनलाइन एग्जामिनेशन का भी डेट दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि call letter for phase second 10 अगस्त 2022। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कॉल लेटर जो फेज सेकंड के लिए आएगा वो 10 अगस्त 2022 को आ जाएगा, अर्थात दोस्तों 10 अगस्त को आपका रिजल्ट आ जाएगा। और दोस्तों आपको पता होगा कि जब रिजल्ट आता है तो उसी में आपका फेज सेकंड का भी एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाता है। अगर आप सेलेक्टेड होते हैं, कट ऑफ को क्लियर करते हैं, तो आपको फेज सेकंड के लिए बुलाया जाता है। और दोस्तों फेज सेकंड में क्या क्या प्रोसेस होते हैं उसका वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं। फिजिकल किस तरीके से होते हैं, क्या क्या फिजिकल होते हैं, तो सारा प्रोसेस हमने उस वीडियो में बताया था। तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप इसके फेज सेकंड की सारी जानकारी ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि फेज सेकंड स्टार्ट कब से होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि कंडक्ट ऑफ फेज सेकंड 21 अगस्त 2022 से 28 अगस्त 2022। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर 7 दिन फेज सेकंड चलने वाला है। जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे उन्हें फेज सेकंड के लिए बुलाया जाएगा अलग अलग डेट पर। उसके बाद यहाँ पर मेडिकल्स जो होंगे वो होंगे 29 अगस्त से 8 नवंबर के बीच। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि कितना फास्ट प्रोसेस हो रहा है। ओनली 10 दिन में आपका रिजल्ट जारी कर दिया जा रहा है। उसके बाद ओनली 7 डे में यहाँ पर आपका फेज सेकंड कंडक्ट कराया जा रहा है। उसके बाद मेडिकल भी यहाँ पर फेज सेकंड के एक दिन बाद ही स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हम बात करें रिजल्ट एंड एनरोलमेंट की, जो कि फाइनल होता है, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आपकी PSL आएगी वो 1 दिसंबर को आएगी। उसके बाद आपका फाइनल जो एनरोलमेंट होगा वो 11 दिसंबर को आ जाएगा। तो यहाँ पर समझ सकते हैं कि कितना फास्ट प्रोसेस हो रहा है। उसके बाद यहाँ पर देखिए कोर्स कमेंसमेंट, तो 30 दिसंबर 2022 को आपकी फाइनल ज्वाइनिंग हो जाएगी और आप फाइनल 30 दिसंबर को Indian Airforce को ज्वाइन कर पाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कितना फास्ट प्रोसेस इस बार कर रहा है। तो दोस्तों आपका सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। इसके रिक्रूटमेंट कैलेंडर के बारे में हमने आपको सब कुछ बता दिया कि ओनली 10 दिन बाद इसका रिजल्ट आने वाला है। और दोस्तों रिजल्ट आएगा तो सबसे पहले अपडेट हम टेलीग्राम पर दे देंगे, तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। जो भी डाउट होता है टेलीग्राम पर आप हमसे पूछ सकते हैं। स्टडी मटेरियल जो कुछ भी लेटेस्ट अपडेट होता है आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों रिजल्ट आता है तो सबसे पहले लेटेस्ट अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। I hope आप लोगों ने अपने एग्जाम में बेस्ट किया होगा और निश्चित ही आप सेलेक्ट होंगे। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।